नमस्कार दोस्तों, जिस प्रकार आपने कल के वीडियो में देखा था कि घर बनाने के लिए कॉलम एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, उसी तरह आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप यदि घर बनाते हैं तो उसमें आपको Staircase यानी कि सीढ़ी की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि यदि आप सीढ़ी बनवा रहे हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, किस तरीके से कैलकुलेशन होती है, ताकि आप किसी भी बिल्डिंग की किसी भी सेक्टर में यदि आप काम कर रहे हैं तो वहाँ पर Staircase होती है, आप उसको डेफिनेटली वहाँ पर वर्क कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल क्राइटेरिया मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। और आप चाहते हैं कि आपके पास डेली बेसिस पर ऐसी ही वीडियो आती रहे तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो Staircase होती है इसमें कौन-कौन से फंडामेंटल काम करते हैं। सबसे पहले यदि आप बेसिक पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि देखिए Staircase एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। यदि आपने इस पर ध्यान नहीं दिया तो आपकी Construction कॉस्ट बढ़ जाएगी, पहली चीज़। और जो एस्थेटिक व्यू होगा Staircase का वो बहुत बेकार लगने वाला है। तो आपको हर एक पॉइंट को यहाँ पर समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। पहली चीज़ मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ दोस्तों कि यदि आप सीढ़ी बना रहे हैं, ठीक है ना, यदि आप अपने घर में Staircase बना रहे हैं या किसी साइट पर आप बनवा रहे हैं तो आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि देखिए ये आपको एक क्रॉस सेक्शन दिख रहा है स्टेयर का, जिसमें मैंने आपको बताने की कोशिश की है इसमें कि किस तरीके से आप इस चीज को समझ सकते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये तो जो आपका कॉलम जो होते हैं उस पर आपका अटैचमेंट रहता है। ये जो आप देख रहे हैं ये पूरी क्या है, एक Staircase है, सीढ़ी है। इसमें अब आप क्या बोल सकते हैं, इसको अलग-अलग तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे इसको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। जो आपको ये पोर्शन दिख रहा है ये क्या है, आपकी लैंडिंग कहलाती है, ठीक है ना। इसके पहले हम आपको और अच्छी चीजें से बता देते हैं। जब आप Staircase को रखते हैं तो जैसे आप अपना जो पैर सबसे पहले रखते हैं, ठीक है ना, वो क्या होता है, जिस पोर्शन पर आप अपना पैर रखते हैं वो होता है आपका ट्रेड। क्या होता है, ट्रेड। तो आप यहाँ से यदि चढ़ रहे हैं तो आप सबसे पहले पैर कहाँ रखेंगे, इस पोर्शन पर रखेंगे, तो ये क्या हो गया आपका ट्रेड हो गया। फिर जितना पैर आप ऊपर उठाते हैं सीढ़ी को चढ़ने के लिए वो क्या होता है, आपका राइजर होता है। तो पहली चीज मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर कि पहली चीज होती है आपकी राइजर, फिर आती है आपकी यहाँ पर ट्रेड, ठीक है। दोनों को आपको समझ में आ गया कि जिस पे आप पैर रख रहे हैं तो ये क्या है आपका, यहाँ पर ये ट्रेड हो गया है। और आपने जितना ऊपर पोर्शन उठाया है, मतलब ये जो पोर्शन हो गया है ये क्या कहलाएगा आपका राइजर, ठीक है ना। सबसे जो प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट को वो यहीं पर ही होती है कि कितना साइज हमको यहाँ पर देना है। मैं सबके बारे में बात करने वाला हूँ। पहले हम बेसिक चीजों को डिफाइन कर लेते हैं कि हम किस किस चीजों की बात यहाँ पर करने वाले हैं, है ना। इसके बाद हम देख लेते हैं जो मैंने बताया आपको लैंडिंग क्या क्या साइज होती है, क्या साइज आपको रखना चाहिए। मैं एक स्टैंडर्ड फैक्टर बताऊं आपको, इसमें ज़्यादा वो नहीं करेंगे वेरी, कि आपको ये रख सकते हैं हम। इसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पर फ्लाइट हाइट की, फिर हम यहाँ पर बात करेंगे फ्लाइट थिकनेस की, ठीक है ना। तो ये चीज़ें यहाँ पर मैटर करती है। साथ में हम ये भी बता देते हैं आपको कि फ्लाइट एंगल क्या होता है। अभी सर ये फ्लाइट आप क्या वर्ड ले रहे हैं, हमने पहली बार सुना है। देखिए दोस्तों, फ्लाइट हाइट क्या होती है, जब आप स्टेयर बनाते हैं तो एक स्टेप से जो टॉप फ्लोर होता है उसकी जो हाइट होगी वो आपकी क्या कहलाती है, फ्लाइट हाइट कहलाती है। फ्लाइट थिकनेस क्या होती है, जो आप Staircase बनाते हैं तो Staircase जिस पर आप रखते हैं उसका एक स्लैब होता है, उस स्लैब को हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, फ्लाइट थिकनेस। कि उसकी थिकनेस कितनी होनी चाहिए स्लैब की, जो स्लैब आपका रखा रहता है या आपकी सीढ़ी जा रही है तो जो आपका स्लैब होता है उसकी थिकनेस कितनी होना चाहिए, क्योंकि वो भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है। जहां पर आप नंबर ऑफ पीपल ज़्यादा आ रहे हैं वहां पर ये बहुत ज़्यादा कंडीशन रखी होती है। नेक्स्ट है कि फ्लाइट हाइट, मतलब आप Staircase को किस एंगल पर रखना चाहते हैं। आपने कई बार देखा होगा शॉप वगैरह पे पुराने ज़माने में और आजकल नई सीढ़ियों में भी बनता है कि सीढ़ियों को बहुत ज़्यादा एंगल पर रखा जाता है, नॉर्मल एंगल पर नहीं रखा जाता, क्योंकि स्पेस वहां पर कम होती है और उनको सीढ़ी बनाना है तो वो क्या करते हैं कि एंगल ज़्यादा दे देते हैं ताकि वो आपको ऐसे सीधी दिखती है। बट वो क्राइटेरिया आपका गलत होता है। मैं आपको एक एंगल बताने वाला हूँ कि आप इस एंगल पर फिक्स आपकी स्टेयर को कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो राइजर होता है, राइजर की जो मिनिमम होती है वो सिक्स इंच से एट इंच तक आप ले सकते हैं। ठीक है, कहीं कहीं पर आपको दस इंच तक का भी राइज दिखता है, मतलब आपको इतना पैर उठाना पड़ता है। अब आप ये समझिए दोस्तों कि आपके घर में कोई बुजुर्ग व्यक्ति है, आपके दादाजी है, आपके पापा है, मम्मी है, तो उनको ज़्यादा पैर उठाने में प्रॉब्लम होगी, क्योंकि मान लीजिए उनको पैर वगैरह में प्रॉब्लम है तो वो ज़्यादा पैर नहीं उठा सकते। तो आपको ये ध्यान रखना है, आप अपने अकॉर्डिंग घर ना बनवाते हुए ओवरऑल देखिए कि क्या कंडीशन वहाँ पर लागू हो सकती है। तो हम यहाँ पर जो राइजर रखते हैं वो छः से आठ इंच के लगभग लगभग हम यहाँ पर रख देते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं यहाँ पर ट्रेड की। तो ट्रेड जो होता है आपका ट्रेड, अब देखिए जिस पर आपको पैर रखना है तो आपका जो पैर होगा वो पूरा रखना चाहिए। कई बार क्या होता है कि आपने देखा होगा कि ये जो राइजर होता है आपका, सॉरी जो आपका ट्रेड होता है जिस पर आप पैर रख रहे हैं ये छोटा रहेगा तो आपका पैर थोड़ा सा क्या रहेगा, बाहर रहेगा, उससे आपको गिरने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। पहली बात, जब आप चढ़ते तो आपको ऑकवर्ड लगता है और जब आप उतरेंगे तो आपको सीढ़ियाँ बहुत ऐसी दिखेंगी कंजस्टेड टाइप, मतलब उतरने में आपको प्रॉब्लम वहां पर हो सकती है। तो आप क्या करते हैं यहाँ पर ट्रेड को ज़्यादा रखते हैं। ट्रेड हम रखेंगे यहाँ पर दस इंच से बारह इंच। बारह इंच अवॉइड कीजिए, बारह मैक्सिमम हो गया है, आप दस के लगभग लगभग रख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है सर लैंडिंग। अब लैंडिंग क्या होती है? जब आप जो आपके स्टेप्स होती है, देखिए कुछ स्टेप्स आई, फिर आपने एक लैंडिंग प्रोवाइड की। लैंडिंग इसलिए प्रोवाइड की कि नंबर ऑफ पीपल्स वहां पर खड़े हो सके, ठीक है, या कुछ ज़्यादा लोग आ रहे हैं वहां पर तो साइड हो सके। बहुत सारे पर्पस के लिए लैंडिंग दी जाती है ताकि आपको एक स्टेयर ज़्यादा देर तक ना चढ़ना पड़े, ना उतरना पड़े। इसके लिए हम लैंडिंग को यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। अब लैंडिंग जो होती है आपकी यहाँ पर, वो हम यहाँ पर रख सकते हैं 3.5 फीट, साढ़े तीन फीट की हम विड्थ रख सकते हैं लैंडिंग की, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, कम नहीं देना है। कहीं कहीं पर आपको ढाई फीट या तीन फीट तक भी दिखती है जगह कम होने की वजह से, तो आप जगह को अवॉइड ना करें, लेकिन लैंडिंग जो होगी आप प्रॉपर दीजिए ताकि आपको आसानी रहे वहाँ पर। अब बात करते हैं ये जो फ्लाइट हाइट होती है और जो फ्लाइट थिकनेस होती है और ये फ्लाइट एंगल क्या होता है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो फ्लाइट थिकनेस होगी, जो आप स्लैब रखेंगे, उस स्लैब का मिनिमम आप पाँच इंच रखिए, ठीक है ना। पाँच इंच आपको रखना है। इससे क्या होगा कि वो कोलैप्स नहीं होगी, क्रैक्स नहीं आएंगे, आप लॉन्ग टाइम तक उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो फ्लाइट हाइट को आप पाँच इंच रखिए। आप इसको क्या करते हैं लोग बहुत पतला स्लैब भी प्रोवाइड करते हैं जो कि यूजेबल नहीं होता है। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर फ्लाइट एंगल की। तो फ्लाइट एंगल क्या होता है कि ये जो आपकी सीढ़ियाँ होती, कुछ इस टाइप से आपकी सीढ़ियाँ जाती है, तो ये सीढ़ियों का जो एंगल होगा ग्राउंड फ्लोर से वो कितना होना चाहिए। देखिए तो ये होना चाहिए आपका 35 डिग्री, ठीक है ना। कहीं कहीं पर आपको 45 डिग्री दिखता है जो कि ये गलत होता है, इसको आप अवॉइड कीजिए क्योंकि 45 बहुत ज़्यादा इंक्लाइंड हो जाता है। 35 रखिए ताकि आपको चढ़ने करने में दिक्कत ना आए। सामान आप यदि ऊपर चढ़ा रहे हैं या नीचे उतार रहे हैं तो आपको अटपटा ना लगे, कंजस्टेड ना लगे, तो आप फ्लाइट एंगल को क्या रख सकते हैं, 35 डिग्री रख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि जो आपकी फ्लाइट हाइट होती है, फ्लाइट हाइट आपको ध्यान में रखना है दोस्तों कि जो फ्लाइट हाइट होगी वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर रख सकते हैं, ठीक है ना। मिनिमम आप आठ फीट तो रखिए रखिए, ठीक है, आठ फीट आपको यहाँ पर रखना है। हम और चीज़ आपको बता देते हैं कि सर ये जो राइजर होता है और जो ये ट्रेड होता है, राइजर को कैसे निकाला जाता है, निकाला जाता है इसको हाइट ऑफ फ्लोर, ठीक है ना। अब ये हाइट ऑफ फ्लोर क्या है, एक फ्लोर से ऊपर तक का टॉप का जो भी आपकी हाइट रहती है वो आपको लेना है, ठीक है ना। और यहाँ पर आप ले सकते हैं हाइट ऑफ Riser. अब आप इसको यहाँ पर ले सकते हैं, छः इंच ले सकते हैं, सात इंच ले सकते हैं, जो भी आपके अकॉर्डिंग है या फिर जो भी आपके ड्राइंग में प्रोवाइड की हुई है वो ले सकते हैं। ट्रेड आप 10 इंच मिनिमम लेके चलिए, 12 ज़्यादा हो जाता है एक फीट के लगभग, तो आप उसको थोड़ा सा कम कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यदि नंबर ऑफ राइजर निकालना चाहते हैं, नंबर ऑफ राइजर कैसे निकलेंगे कि आपके एक स्टेप में जो आपकी एक स्टेप गई है इसमें आपके राइजर कितने आने वाले। तो हाइट ऑफ फ्लोर मान लीजिए कि आपकी हाइट ऑफ फ्लोर कितनी है, 11 फीट है मान लीजिए, ये मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जो भी आपका हाइट ऑफ फ्लोर रहेगा वो आपको लेना है। और राइजर ले लीजिए आप 6 इंच, तो ये टोटल लगभग लगभग कितना जाएगा आपका 22, ठीक है ना। तो 22 कितना हुआ, ये टोटल हुआ है, ये वाला भी आया है और ये वाला भी आया। यदि आप एक स्टेप की बात करेंगे तो आप इसको डिवाइड कर दीजिए 2 से, तो 11 राइजर आएंगे आपके, तो आपको यहाँ पर 11 राइजर प्रोवाइड करने हैं, ठीक है। इसके बाद यदि आप नंबर ऑफ ट्रेड की बात कर लेते हैं तो ये राइजर से एक कम होगा, राइजर माइनस वन। तो इस तरीके से आपको ये सारी चीज़ें ध्यान रखना है कि कौन-कौन सी फंडामेंटल फैक्टर जो मैंने आपको बताए हैं, ये चीज़ें एक Staircase को बनाने में यूज होती है, तो आपको इसी को ध्यान रखना है। सबसे मेन फैक्टर होता है आपका राइजर का, ट्रेड का, ठीक है ना। ट्रेड के बाद लैंडिंग, लैंडिंग के बाद आपका ये जो फ्लाइट एंगल होता है ये कितना रखा जाता है, क्योंकि आप ज़्यादा नहीं रख सकते, कम नहीं रख सकते, आपको एक परफेक्ट एंगल प्रोवाइड करना है जो कि 35 डिग्री तक माना जाता है और न-, लगभग लगभग सभी साइड पर आपको यही चीज़ दिखती है, ठीक है। यदि वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर कीजिएगा। इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई भी कमेंट रहता है तो आप मुझे पूछिए जरूर, ठीक है, मैं आपको रिप्लाई वहां पर कर दूंगा। और आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं वो भी आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट सेक्शन में बताएं, ताकि मैं आपको वहां पर वो वाला वीडियो जल्दी से जल्दी बनाकर प्रेजेंट कर सकूं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, इससे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.